हेलो गाइस आप सभी का बाला की रसोई में स्वागत है आज की रेस्पी है केले से चिप्स बनाना तो आइए च्टार्ट करते हैं केले से चिप्स बनाना केले से चीप सबनाने के लिए ये हमने कच्छे केले लिए हैं ये हमने छे केले लिए हैं तो सबसे पहले हम केले को इसको हमने धो लिया है अच्छे से और कपड़े से एक से पोंच लिया है और ओल को गरम होने के लिए रख दिया है अब मैं केले को छील लेती हूं चाकू की म केले केला अच्छे से छिल कर तियार हो चुका है और ये हमारा दूसरा केला भी छिल कर तियार हो चुका है अब मैं इसको बारीक कट कर लेती हूँ आप चाहे इसे कदुकस कर सकते हैं मैं हाथ की मदद से बारीक बारीक इस कट करूँगी इसके आप चाहे इसे ड्रेक्ट तेल में फ्राई कर सकते हो दो किलो को कट कर दिया है और ये मैंने आधा चमच सेंदा नमक लिया है और अम मैं इसमे नमक के अंदर एक से डेड़ चमच पानी डालूँगी अम मैं नमक के अंदर पानी डालूँगी ये मैंने डेड़ चमच पानी डाल दिया है केलो को हम दो करके या एक पीस करके कट करेंगे नहीं तो अगर हम ज्यादा केले को कर देंगे तो वो काली पड़ जाएंगे तेल हमारा गरम हो चुका है अब मैं ये केले के पीस छोड़ दूगी इसमें अब मैं इसमें ये नमक का पानी डालूँगी थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा ही करके हमें नमक का पानी डालना इसमें और इन्हें मैं प्रिष्पी होने तक फ्राई करूंगी ये हमारे केले के चिपस अच्छे से फ्राई हो चुके हैं अब मैं इन्हें एक छलनी में निकाल लूँगी आप चाहे केलों को काड़ी के पानी में भी डुबो सकते हैं मैंने इन्हें वर्त में इस्तमाल करना है आप इसे नवरात्रे के वर्त में बना सकते हैं मेरे चिपस अच्छे से फ्राई हो चुके हैं ती परकार से मैं बागी बचे हुए केलों को भी फ्राई कर लूँगी एक केले को कद्धू कस्त करके दिखाऊंगी कितने अच्छे से कट हुए हैं हमारे केले के चिपस और इन्हें भी मैं फ्राई करने के लिए डाल देखी उसमें और अब मैं फिर से इसमें थोड़ा सा नमक का पानी डाल दूंगी और यह भी हमारे चिपस अच्छे से फ्राई हो चुके हैं इन्हें भी मैं चलनी के अंदर निकाल लूँगी और यह हमारे चिपस अच्छे से सारे फ्राई हो चुके हैं इन्हें भी मैं चलनी के अंदर निकाल लूँगी और यह हमारे केले के चिपस बनकर त्यार हो चुके हैं और मैं इन्हें से एक दो पीस निकाल के आपको तोड़के दिखाऊंगी यह देखो कितने क्रिश्पी बने हैं हमारे केले के चिपस अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें शेयर करें और सिस्क्राइब करना ना भूलें धन्ये